रूप चतुर भुज धारी गजानन कर में लिए एक उठार भक्त जनों की रक्षा करते असरों का संभार जय जय गणेश गिर जानन्दन रिधी सिधी के प्यारे क्रिपात रोहे एक दंत हम आए शर्ण तुम्हारे जय गणेश गिर जानन्दन रिधी सिधी के प्यारे क्रिपात रोहे एक दंत हम आए शर्ण तुम्हारे रिधी सिधी के प्यारे जय गणेश बगवार अश्ट विनायक रूप में है प्रभू आपने जब अवतार लिया अश्ट विनायक रूप में है प्रभू आपने जब अवतार लिया अश्ट विनायक रूप में है मुशक सवारी लेकर आते जब जब भक्त पुकारे कृपा करो है एक दंत हम आए शरण तुम्हारे रिद्धी सिर्धी के प्यारे कृपा करो है एक दंत हम आए शरण तुम्हारे रिद्धी सिर्धी के प्यारे सब से बड़े हैं मात पिताई सारे जग को बत लाए मात पिता की सेवा करके गणा ध्यक्ष का पद पाए सब से बड़े हैं मात पिताई सारे जग को बत लाए मात पिता की सेवा करके गणा ध्यक्ष का पद पाए बल बुधिवित्यादो चमकाओ विस्मत के सितारे कृपात रोहे एकदंत हम आए शरण तुम्हारे एकडिश किल जानन्द रिधी सिर्धी के प्यारे कृपात रोहे एकदंत हम आए शरण तुम्हारे रिधी सिर्धी के प्यारे जैगरीश भगवार जैगरीश भगवार अन्दल सलता विगर दिनाशक जैगरीश भगवार अन्धन वैभो ऐश्वर्य से भरते हो भंडार प्रभू कार्य सिध करके भगतों पे करते हो उपकार प्रभू अन्धन वैभो ऐश्वर्य से भरते हो भंडार प्रभू कार्य सिद्ध करके भगतों पे करते हो पकार प्रभू भगत करे बंदन तेरा देशिव शंभू के दुलारे प्रिपा करो हे एक दंत हम आये शरण तुम्हारे देख निश गिल जानन्द रिद्धी सेथी के प्यारे प्रिपा करो हे एक दंत हम आये शरण तुम्हारे रिद्धी सिद्धी के प्यारे आओ गजानन प्यारे आओ गजानन प्यारे गिर जाके दुलारे आओ गजानन प्यारे गिर जाके दुलारे सब देवन में देव कहाए सब देवन में देव कहाए पूजों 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 में चरण तुम्हारे गजानन प्यारे गिर जाके दुलारे हरी हरी दुर्वा तुमको चड़ाए हरी हरी दुर्वा तुमको चड़ाए हरी हरी दुर्वा तुमको चड़ाए चंदन जुला डारे ओ गिर जाके दुलारे सब देवन में प्यारे गिर जाके दुलारे लडवन का हम भोग लगाए लडवन का हम भोग लगाए पलक पलक पाव पर डारे गिर जाके दुलारे तुमको मनाए आसन लगाए भक्त तुमको मनाए आसन लगाए भक्त तुमको पुकारे गिर जाके दुलारे आहो बजादन प्यारे गिर जाके दुलारे आहो बजादन प्यारे गिर जाके दुलारे जेहु गणिश मंगल करता है घणपत्य महराज रिधि सिद्ध के स्वामी देवा पूरण करिये काज रिध्य सिद्य के स्वामी देवा पूरण करिये काज विखन के हरता मंगल करता है गणपति महराज रिध्य सिद्य के स्वामी देवा पूरण करिये काज रिध्य सिद्य के स्वामी देवा पूरण करिये काज आपकी जय गणपति महराज सभी देवताओं से पहले गणपति पूझे जाते हैं जहां जहां भी जाते हैं शुभ मंगल ही कराते हैं भूग लडवन का जोभी लगाए मनोरत उसके पूण हो जाएं एक दंत दयावन्त प्रभू मूसक पर रहे विराज रिध्य सिद्य के स्वामी देवा पूरण करिये काज आपकी जैगनपति महराज आपकी जैगनपति महराज क्रूधित होकर शिव जी ने गनपति जी का सरकाट दिया व्याकुल हुई माँ पारवती तब शिव जी ने एक जतन किया मस्तक हाथी का मंगवाए और गनपति के धड़ पे लगाए हुआ गजानन के जीवन का फिर से नया आगाज रिद्धि सित्ध के स्वामी देवा पूरण करिये आज आपकी जैगनपति महराज आपकी जैगनपति महराज शादी हेतु पूरी प्रित्वी के चकर साथ लगाने थे मात पिता की कर परिक्रमा गनपति बड़े सयाने थे शादी हेतु पूरी प्रित्वी के चकर साथ लगाने थे मात पिता की कर परिक्रमा गनपति बड़े सयाने थे शिवजी गनपति पे हरशाए रिति सित्धी से शादी कराए सित्धी सदन गज बदन विनायक जग पे आपका राज रिद्धी सित्धी के स्वामी देवा पूरण करिये काज आपकी जैगन पति महराज आपकी जैगन पति महराज श्रत्धा और विश्वास लिहें सब द्वार तुहारे आते हैं आपकी क्रिपा से भक्त सभी बिन मांगे सब कुछ पाते हैं करते हो मुशक की सवारे लीला पपा तुहारे न्यारे वंदन करू कर जोड के हैं देवों के सरकाज रिद्ध सित्ध के स्वामी देवा पूरण करिये काज आपकी जै गणपति महराज आपकी जै गणपति महराज गणपति महराज गणपति महराज गणपति महराज तुम्हे मनाते हैं गजानन तुम्हे मनाते हैं गजानन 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 कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं गजानन कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं गजानन कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं आज हम तुम्हे मनाते हैं आओ पारवती के लाला मुशक वाहन दूंद दूंदाला आओ पारवती के लाला मुशक वाहन दूंद दूंदाला जब तुम्हारे नाम की माला ध्यान लगाते हैं गजानन गजानन कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं उमपती शंकर के प्यारे सब भक्तों के काज सवारे भक्तों के संग पापी भीतारे जो शरण में आते हैं गजानन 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 कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं पामा मामा गगारे पाबा मामा गगारे मागारे रेसा निजारेसा निवतों के लगावे लड़ु पेडा भोग लगावे पांसु पारी फूल चड़ावे हाथ जोड सब करे बंदना भोग लगाते हैं गजानन गजानन कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं सुन है लंबी कान है चोड़े भगतों के घर आते दोड़े सुन है लंबी कान है चोड़े भगतों के घर आते दोड़े लगते प्यारे सोने सोने पार लगाते हैं गजानन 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 कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं गजानन कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं कीर्टन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ कीर्टन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ रिथी और सिथी को संग में लाना कीर्टन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ कीर्टन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ फूलों से सुन्दर सा आसन सजाया स्वागत में घीका दिया है जलाया फूलों से सुन्दर सा आसन सजाया स्वागत में घीका दिया है जलाया लड्डू भी लड्डू भी है तैयार की भोग लगा जाओ कीर्टन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ सब देवों से पहले तुम पूजे जाते मंगल करता विघन हरता कहाते सब देवों से पहले तुम पूजे जाते मंगल करता विघन हरता कहाते हम पे भी अपने क्रिपा प्रभू पर साजाओ कीर्टन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ दर्शन की आस लिए अपने मन में मगन हुए सारे भक्ति भजन में दर्शन की आस लिए अपने मन में मगन हुए सारे भक्ति भजन में मगन हुए सारे भक्ति भजन में बुझ जाए बुझ जाए नैनों की प्यास की दरस दिखा जाओ की तन है मेरी घरे आज त जानन आ जाओ बस इतनी कृपा करो मेरे देवा करते रहे हम सदा तेरी सेवा बस इतनी कृपा करो मेरे देवा करते रहे हम सदा तेरी सेवा करते रहे हम सदा तेरी सेवा अरज करे रवी राज रिदे में समा जाओ पीतन है मिरी घर आज कर जानने आजाओ प्रिय भगतो विगन हरता, मंगल करता, भगवान श्री गणेश सभी देवी तेवताओं में जिनकी पूजा सर्वप्रत्थम की जाती है और जो अपनी बुद्धी मता और चतुराई के लिए जाने जाते है हमारी आज की ये कहानी उनकी उसी बुद्धी मता के बारे में है जिसमें ये साबित होता है कि उनके जितना बुद्धी मान शायद कोई और नहीं भगवान भोले नाथ के दोनों सुपुत्र भगवान कार्थिके और श्री गणेश जैसे ही युवा अवस्था में पहुँचते हैं उनके बीज एक छोटा सा विवाद हो जाता है और वो विवाद था शादी का विवाद सिर्फ इतना था कि पहले शादी किसकी होगी कार्थिके की या गणेश की भगवान शंकर ने एक शर्त रखी और उस शर्त को भगवान गणेश अपनी बुद्धी मता से कैसे जीतते हैं आये सुनते हैं गजानन बड़े ही बुद्धी मान गजानन बड़े ही बुद्धी मान मंगल करता वेक्न विनाशक मंगल करता वेक्न विनाशक शिवजी की संतान गजानन बड़े ही बुद्धी मान गजानन बड़े ही बुधी मान दोनों पुत्रों को बुलाएं शंभुदानी समझाएं पहले हो शादी किसकी हमने है नियम बनाएं दोनों प्राणों से प्यारे ओ मेरे राज दुलारे सुन लो तुम शर्त हमारी जो जीते बाजी मारे कैसी शर्त रखे शिव शंभुदानी समझाएं करध्यान गजानन बड़े ही बुधी मान गजानन बड़े ही बुधी मान गजानन बड़े ही बुधी मान तो प्रियश रोताओं शर्त ये थी कि पूरी प्रित्वे की परिक्रमा करके जो भी पहले आ जाएगा शादी उसी की होगी ये सुनते ही कार्थी के प्रित्वे की परिक्रमा करने निकल पड़े मगर गणेश जी वो सोच में पड़ गए कि मेरा भारी भरकम शरीर और मेरी मूशक की सवारी उसके साथ मैं इस प्रित्वे की परिक्रमा कैसे कर पाऊंगा और वो भी पहले तब गणेश जी ने चतुराई से काम लिया और अपनी बुद्धी मता का परिचर देते हुए क्या किया आए सुनते है गजानन घर को आए तनिकना देर लगाए वो आसन सुन्दर बिचा कर पिता माता को बिठाए चर्णों में शीश जुकाए वो छपन भोग लगाए पिता माता की परिक्रमा कर के गणपती हर शाए शुब विवाह पहले हो मेरा शुब विवाह पहले हो मेरा मांगे ये वरदान गजानन बड़े ही बुद्धी मान गजानन बड़े ही बुद्धी मान गजानन बड़े ही बुद्धी मान पहले तो भगवान श्री गणेश सोचते हैं और फिर अपने माता पिता जी की विद्धीवत पूजन करके दोनों की साथ बार परिक्रमा करते हैं और कहते हैं लीजी मेरी परिक्रमा तो हो गई तब शंकर जी पूछते हैं पुत्र गणेश तुम्हारी परिक्रमा कैसे हो गई कार्ति के तो अभी आया भी नहीं और तुमने साथ बार परिक्रमा कर ली और वो भी इस पृत्वे की तो पुत्र तुम जल्दी जाओ और पूरे पृत्वे की परिक्रमा करके जल्दी आओ अगर कार्ति के पहले आ गया तो उसके शादी पहले हो जाएगी फिर तुम मुझसे मत कहना कि पिताजी आपने कार्ति के एक शादी पहले कर दी मैं वचन बद्ध हूं वालक ये सुनकर भगवार श्री गणेश अपनी बुध्धी का फिर से इस्तमाल करती है और आगे क्या जूट नहीं बोल रहा मैं मेरा विश्वास कीजिए जूट नहीं बोल रहा मैं मेरा विश्वास कीजिए पिता माता की परिक्रमा जो कोई करके आए पूरी धरती की परिक्रमा का फल वो पल में पाए मैंने पढ़ी ये सारी बाते केहते वेद पुरान गजानन बड़े ही बुधी मान गजानन बड़े ही बुधी मान प्यारे भगतों माता पिता के प्रती भगवान श्री गणेश का ये प्यार देखकर भगवान शंकर उनकी बातों को कैसे डालते वो गणेश की शादी पहने करने के लिए राजी हो गए भगवान शंकर ने भी सोचा पुत्र गणेश की बात एकदम सही है तीनों लोकों में माता पिता से बढ़कर और कोई इश्वर है ही नहीं जो माता पिता को पूझते हैं उनको किसी इश्वर की जरूरत नहीं जो बच्चे अपने माता पिता को प्रेम देते हैं भगवान भी उनसे प्रेम करते हैं और इसके बाद भगवान शिव ने तुरंत विश्वरूपाजी को बुलवाया और उनकी दोनों पुत्रियों रिध्धी और सिध्धी के साथ भगवान श्री गणेश की विवाह की तयारी शुरू कर दी और जैसे ही ये बात तीनों लोकों में पता चली सारे देवी देवता खुशी से जूम उठे और अंबर से फूल परसाने लगे आखिर भगवान भोले नाथ के पुत्र गणेश जी की शादी होने जा रही थी भगवान भोले नाथ की ओर से सभी देवी देवताओं को निह निमंत्रन भेजा गया कि आप सभी आएं और वर्वधू को अपना आशिरवात दे और इधर रिधी और सिद्धी भी अपना विवाह भगवान श्री गणेश के साथ तया हुआ सुनकर खुशी से भूले नहीं समा रही थी आए हाए हाए आखिरकार भगवान श्री गणेश उनके पती जो बनने जा रहे थे देव दानव सब आए अप सरानत्य दिखाए शादी की हुई तयारी सज रहे गणपती प्यारे दूलह बन गणपती आए रिधी सिद्धी मन भाए शादी संपन हो गई देवता फूल बरसाए रिधी सिद्धी को पाँ कर हरशित हुए गणेश भगवान गजानन बड़े ही बुधीमान गजानन बड़े ही बुधीमान प्रियश रोतागन इस कहानी से हमें भगवान श्री गणेश जी की बुधीमता का पता तो चला ही लेकिन साथ साथ हमें ये भी पता चला कि भगवान श्री गणेश ने भी इस उम्ट स्रिष्टी से भी उपर अपने माता पिता को रखा और जो लोग अपने माता पिता को भगवान से उपर रखते हैं भगवान उन्हें अपने दिल के करीब रखते हैं और इसी विए हम सबको भी अपने माता पिता जी की सेवा करनी चाहिए और उन्हें हमेशा खुश रखना चाहिए जै श्री गणेश जै श्री गणेश मेरे घर में पधारो आज हो प्यारे गण पती जी मेरे घर में पधारो आज हो प्यारे गण पती जी रिदी सिदी संगले के प्रभु जी आजाना आके मेरे सवारो काज हो प्यारे गण पती जी मेरे घर में पधारो आज हो प्यारे गण पती जी भक्ति भाव से तुमको बुलाओं चर्णों में तेरे शिश जुकाओं भक्ति भाव से तुमको बुलाओं चर्णों में तेरे शिश जुकाओं सब देवों के सरताज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारो आज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारो आज ओ प्यारे गणपती जी आपकी महिमा सब से न्यारी सुन लिजे प्रभु विनय हमारी आपकी महिमा सब से न्यारी सुन लिजे प्रभु विनय हमारी रखिये भक्तों की लाज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारो आज ओ प्यारे गणपती जी लड़ू का भूग जो तुमको चड़ाए उसकी हरिक इच्छा पूरी हो जाए लड़ू का भूग जो तुमको चड़ाए उसकी हरिक इच्छा पूरी हो जाए मेरे दिल पे आपका राज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारो आज ओ प्यारे गणपती जी आपके चर्णों की धूली जो पाए कंकड भी पल भर में ही रा हो जाए आपके चर्णों की धूली जो पाए कंकड भी पल भर में ही रा हो जाए है भक्तों को आप पे नाज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारो आज ओ प्यारे गणपती जी मेरी सभी भोल तुम भूल जाना अपनी क्रिपा देवा हम पे बरसाना मेरी सभी भोल तुम भूल जाना अपनी क्रिपा देवा हम पे बरसाना मेरी सभी भोल तुम भोल जाना अपनी क्रिपा देवा सदा बरसाना देते है तुम्हे आवास ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारो आज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारो आज ओ प्यारे गणपती जी गणपती आज पधारो आशी रामजी की दुन में मोदक भोग लगाओ शी रामजी की दुन में गणपती आज पधारो आशी रामजी की दुन में अनमत आज पधारो देवा पवन वेग से आओ अनमत आज पधारो देवा पवन वेग से आओ बलबुद्धी दे जाओ शी रामजी की दुन में गणपती आज पधारो शी रामजी की दुन में ब्रम्हाजी पधारो माता ब्रम्हाणी को लाओ वेद ग्यान समझाओ शी रामजी की दुन में गणपती आज पधारो शी रामजी की दुन में नारद आज पधारो चम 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 कर ताल बजाओ नारद आज पधारो शम चम चम कर ताल बजाओ नारद आज पधारो शम चम कर ताल बजाओ नारायन गुणगाओ शी रामजी की दुन में गणपती आज पधारो शी रामजी की दुन में गणपती आज पधारो शी रामजी की दुन में प्रेम मगन हो जाओ भक्तो रामजी की दुन में गणपती आज पधारो शी रामजी की दुन में हम आज तुम्हें श्री गड़नायक की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं एक दंत नाम पड़ कैसे सब को आज बताते हैं श्री गौरी पुत्र गणेश के चरणों में शीष जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं एक दंत नाम पड़ कैसे सब को आज बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे जे गणपती महराज मिरपूर्ण करू सब काश परशुराम जी शिव दर्शन की किये थे तैयारी गंगा जल को हाथ में लेके चले थे अवतारी शद्धा से शिव पूजन को वो जा पहुचे कैलाश शिव दर्शन ना होने पाया पहुच न पाये पास परशुराम से बोले का जानन वही पे रुक जाओ आगे नहीं जा सकते अपना परिचैवत लाओ लीन समाधी में शिव जी है वापस तुम जाओ शंकर जी की समाधी को ना भंग तुम करवाओ परशुराम सुनकर बातें गुसे में आते हैं पावन कता सुनाते हैं एक दंत नाम पढ़ कैसे सबको आज बताते हैं हम कता सुनाते हैं जे जे गणपती महराज मेरे पूर्ण करू सब काश त्रोजित हो गए परशुराम जी चेहरा हो गए लाल गुसे में बोले गणिश तुम हट जाओ ततका उठा जो परशा मेरा तो ये बनेगा तेरा काल करना बाते बड़ी बड़ी तू वानी को संभा शिव अराध्य है मेरे मुझे को रोक न पाओगे अगर राह रोके जो मेरी मारे जाओगे मानो मेरी बात नहीं तो तुम पच्चताओगे मेरे बार से बालक तुम बच्च नहीं पाओगे अब चेतावनी गणेश को परशूराम सुनाते हैं पावन कता सुनाते हैं एक दंत नाम पड़ा कैसे सब को आज बताते हैं हम कता सुनाते हैं जे जे गणपती महराज मेरे पूर्ण करू सब काज जे जे गणपती महराज मेरे पूर्ण करू सब काज जिद्धी गणेश को देख परशूराम करने लगे विचार इस बालक के साथ में आतिर कैसा करूँ व्योहा हठी है पर बालक है वो कुछ समझ न पाते हैं वार करने से पहले मन ही मन सकुच आते हैं परशूराम की शक्ती से गण नायक थे अनजान कौन है परशूराम नहीं थी उनको ये पहचान बोले गणे शिक्त्रि पुरारी का मैं हूँ पहरेदार मुझसे लड़कर हे सन्यासी पाएगा ना पार शिव भगतों पे कभी नहीं हम शस्त्र चलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं एक दंत नाम पढ़ कैसे सब को आज बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे जे गणपती महराज मिरपूर्ण करू सब काश परशुराम के गुस्ते का तब वेग हुआ प्रचंड बोली हठी बालक सुन ले अब दूंगा तुझको दंड उलज गए वो श्री गणेश से युद्ध हुआ भारी परशुराम से लड़ बैठे मुद्मंगल मैं कारी युद्ध हुआ ती भीशन तब मच गया हाहाकार होनी तो होके रहती कोई सकता नहीं है टार दोनों वीर योधाना माने एक दोजे से हार युद्ध में तूटा दांच गणेशिका करने लगे चितकार गिरजा सुतरक्षा है तुप गिरजा को बुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं एक दंत नाम पढ़ कैसे सबको आज बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे जे गड़पति महराज मेरे पूर्ण करू सब काश जे जे गड़पति महराज मेरे पूर्ण करू सब काश रक्षा करो है मा मेरी रहश्री गणेश चिल्लाई सुनी पुकार गणेश की माता गई क्रोध मेयां धरती काफी अंबर कापा कापने लगा पताल क्रोध के मारे पारवती की आँखे हो गईलाई परसाधारी परशुराम जी बैसे गए धर्राई क्रोधित मा को कैसे मना हूँ कुछ भी समझनाई परशुराम ने चर्णों पे गिरके मा को किया अप्रणाम चूक शमा कर दोहे मा बोले हैं परशुराम अश्रुपूर्ण आखों से विनै करमा को मनाते हैं पावन कता सुनाते हैं एकदंत नाम पड़ कैसे सबको आज बताते हैं हम कता सुनाते हैं जे जे गड़पति महराज मिरपूर्ण करू सब काश क्रोध शान्त हुआ पारवती का पारवती घबराई हाथ जोड के परशुराम ने सारी बात बताई बोले गलती हुई है माते शमा का दी जोदान प्रिये बहत है मुझको भी तो आप की ये संता मैं ना जाना प्यारे पुत्र है आपके श्री जणेश वरना मेरे मन में ना था कोई राग और द्वेश फिर भी गलती हुई है मुझको करता हूँ सीकार करो माफ है पारवती मा आया आपके द्वाः परशुराम जी गलती पर बहत पच्चताते हैं अश्रुधार बहते हैं एक दंत नाम पढ़ा कैसे सबको आज बताते हैं हम कता सुनाते हैं जै जै गड़पति महराज मिरपूण करूं सब काँश लिए गौरी नंदन श्री गणेश जी महाराज की भक्तों देव गजानन भक्त जनों के रखवाले हैं। लिए गणेश जी के आठ अवतानों की संगीत में कथा सुनाने जा रहा हूँ। जिससे आपको व्यात होगा के कैसे गणपती बगपा ने अलग अलग रूप धारण किये और अपने भक्त जनों की तथा देवी देवताओं की रक्षा की। ओं श्री गणेश आए नमो नमाहा। आओ सुनाओ भगतों श्री गणेश की कहानी। ये वेदों की हैवानी रिश्मुनियोंने बखानी। आओ सुनाओ भगतों श्री गणेश की कहानी। आईए भकतों भगवान गणेश के आठ अवतारों की पावन गाथा सुनते हैं। देव गजानन का प्रथम अवतार वक्रतुंड रूप का है भकतू। देवा ने ये अवतार मत्सरासुर का वद करने हितु धारन किया था। मत्सरासुर नामक दैते ने भगवान शिव की कठोर तपस्या कर अनेक अनेक वरधान प्राप्त किये थे। और अपने बल के नुसार उसने स्वर्ग को अपने आधीन कर लिया था। तब देवों के आवान पर देवा ने वक्रतुंड का रूप धरन किया और मत्सरासुर तथा उसके पुत्रों का वद किया तथा देवी देवताओं के कस्टों का हरन किया। ऐसे ही भक्तों अपने दूसरे आवतार में वप्पा ने एक दंत का रूप धरन किया। और मतासुर का अंतकर देवी देवताओं के कस्टों का हरन किया। सभी देवी देवताओं ने मिलकर भगवान गणपती गणेश की जैजेकार बुलाई। बने वक्र तुंड देवा मचरा सुर कुमारा। और एक दंत बन के है मदा सुर संघारा। देवों के रक्षकीनी किर्दी सभी बखानी। आओ सुनाओं हगतों श्रीगरेश की कहानी। अपने तीजे अवतार में गणपती गणेश महराज ने महोदर का रूप धारण किया था बक्तों। नाम के अनुसार इस अवतार में देवा का बहुत बड़ा पेट है तथा ये मूशक की सवारी करते ही। जब मोहासुर ने स्वर्ग पर चढ़ाई करी तब सभी देवी देवताओं के आवान पर देवा ने मोहासुर से युद्ध कर उसे हरा कर अपने आधीन कर लिया था। भकतों देवा का चटुरत अवतार है गजानन अवतार जब लोभासुर से युद्ध करने देवा आए तो लोभासुर ने उनकी शक्ती को देख कर बिना युद्ध करे ही उनके चरणों में समर्पन कर दिया तथा पराजय सुईकार कर भगवान श्री गणेश की आधीन का स महोदर का रूप धारा मोहा सुर हराया गजानन से हार मानी लोभासुर शरण में आया गजानन से हार मानी लोभासुर शरण में आया असुर होने ख्षमा मांगे आधीन ता भिमानी आओ सुनाओ भगतों श्री गणेश की कहानी अपने पंचम अवतार में गणपती गणेश भगवान ने लंबो दर का रूप धारन किया और देवों पर अत्याचार करने वाले क्रोधा सुर को युद्धु में परास्त कर उसे सदा सदा के लिए पाता लोग भेज दिया अपने छटे अवतार में भगवान श्री गणेश जी ने विकट का रूप धारन किया था भक्तु और मोर की सबारी कर शिव से वरदान प्राप्त की हुए कामा सुर का वद कर उसके अत्याचारों का अंत कर दिया था देवी देवताओं ने एक बार फिर गवरी नंदन भगवान श्री गणेश के चर्णों में प्रणाम कर उनकी जैजेकार की लंबो दर बने तो प्रोधा सुर को हराया बने जब विकट है देवा कामा सुर मिटाया असुरों ने घुटने टेके और हार अपनी मानी आओ सुनाओं भगतों श्री गणेश की कहानी अपने सप्तम अवतार में भगवान गणपती गजानन ने विग्न राज का रूप धारन किया था भगतों और जब ममा सुर ने अपने बल से सभी देवी देवताओं को अपना बंदी बना कर उन्हें कैद कर लिया था तब विग्न राज रूप में देवा ने असुर को परास्त कर देवों को उसकी कैद से मुक्त कराया था अपने अस्टम अवतार में भगवान श्री गणेश ने धूमरवन का रूप धारन किया और महाशक्ति शाली दैत्य अहंता सुर का अंतकर देवी देवताओं को उसके अत्याचानों से मुक्त किया था तो आएए भगवान श्री गणेश के आठों अवतारों की जैजे कार करें बोलिये गौरी पुत्र गजानन श्री गणेश जी महाराज के बने आप विगन राजा ममा सुर को था हराया और धूम्रवर्ण बनके अहंता सुर मिटाया चन्दन तिलकन देवाँ महिमा तो है बखानी आओ सुनाओ हगतों श्री गणेश की कहानी